कि बिस्मिल्लाइरख्म रहीम असलाम अलेक मैं यूटिव फैमली कैसे हैं आप सब उम्मेद करती हैं सब ठीक हूंगे आज हम बनाने जा रहे हैं किमे वाले प्राठे उसके लिए मैंने लिए दो कप आटे के इसमें मैं एड करूंगी थोड़ सी एजवें चुटकी पर मैंने इसमें एड किया है अब मैं इसमें एड करूंगी सॉल्ट नमक हाफ टी स्पून के बरापर हाफ टी स्पून से भी कम है ज्यादा नहीं अपने टेस्ट के मतबग आप लोग डाल सकते हैं आप इन सारी चीज़ों को जीतरा से मिक्स करेंगे इसमें एड करूंगी तक्रीबन टू टेबल स्पून ओयल सीची तरह से मिक्स करूंगी जब यह सारा अची तरह से मिक्स हो जाए उसके बाद में इसमें पानी आड करूंगी वह इसकी एक प्यारी सी डोब ना लूँगी अब मैं हातों के साथ इसकी डोबना होगी पानी इसमें तोड़ा तोड़ा करके एड करेंगे ज्यादा पानी तक एड ना हो जाए अभी चक करें मैंने इस तरह की डोब ना लिये अब मैं इससे थोड़ा सा ओयल लगाऊंगी और थोड़ी देर तक्रीबन दस से पंद्रम इंट्रेस्ट के लिए रख दूंगी दस से पंद्रम इंट कवर करके रख दूंगी दस से पंद्रम इंट तक आपने इससे कवर करने हैं उसके बाद मैं इससे दोबारा खोलूंगी अब आपने इस डोब को निकाल लेना है निकाल के थोड़ा थोड़ा इस तरह से दोबारा से मसलेंगे मसल कर थोड़ी छोटे छोटे पेड़े बना लेंगे हम लोग अब आपने इनकी कटिंग करके इनके छोटे छोटे पेड़े बना लेने अब इनको बेलना स्टार्ट करते हैं मैदे के साथ डस्ट करेंगे उसके बाद एक पेड़ा उठाएंगे इसको भी मैदे के साथ फुल डस्ट करके उसके बाद इसे पेलना स्टार्ट करेंगे अब आपने एक ही साइज की दो रोट के पेल ले दी है आप इनकी फिलिंग करते हैं अब हमने कीमा लेना है इस कीमे को पूरी तरह इसके उपर फिला देंगे थोड़ा थोड़ा एट नहीं करना से बरबर के एट करने इसलिए मैंने डबल रोटी बना ही है अच्छे तरीके से इसको फिला कर अगर आपको मेरी वीडियो प्संद आती है प्लीज लाइक करें शियर करें सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें अब साइडू से हमने इस तरह से बंद करना है वरना यह खूल जाएगा पानी थोड़ा से लेकर और इस ब्रेश को इस तरह से डिप करके इसके साइडू पे इस तरह से हमने पानी लगाना है अगर आप चाहें इसमें चीज भी एड़ कर सकते हैं मैंने चीज एड़ नहीं करें अब यह दूसरी रोटी उपर से उठाएंगे इस तरह से इसके उपर रख देंगे उसकी साइडूं को इस तरह से कवर करेंगे पहले इस तरह से बंद करने इसके बाद आप चाहें कोई साबी डिजाइन बना लें तरह से बंद करेंगे यह दो यह दो आप यह दो पर आप प्वा है यह है इस गवँ मा आप आप बना आप दूसरी आप खाज़ अब मैंने इसको बंद कर लिया है तवे को फ्री रिट होने के लिए रख दिया है यह अच्छी तरह से गरम हो जाए उसके बाद इसके उपर हम अब हमने इस तरह से उठाना है और इस तरह से इससे तवे पर अब में से पलेट लूँगी इसके उपर में ओएल लगाऊंगी मैं तो पारा से इससे पलेट लूँगी फ्लेम को आपने मीडियम रखना है जदा तेज नहीं रखना है वरना यह जल जाएगा मैंने फ्लेम को इस लिए कम रखा है ताकि यह अराम आराम से सारा पक जाए अच्छी तरह से अब चेक करें प्रंठा मारा चितरा से पक चुका है अब मैं इसे निकाल लेती हूं अब नेक्स्ट हमने एक और पेडा लेना है इसमें भी फिलिंग इस तरह बरनी है हुआ हुआ है इस तरह से करके आम ने से फूल जोड़ लेना है हुआ है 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 हुआ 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 है हुआ है हुआ है अब आमने इसको भी बेल लेना है एक बात का ख्यार रखना है जिस साइड से ये थोड़ा सा फट जाए उस साइड से आपने नहीं बेलना हलका हलका से इस तरह से डेब डेब करके इस से फ़ला लेना है चित्रा ताके कीमा इसके अंदर चित्रा से अजस्ट हो जाए आराम आराम से आपने बेलना है जदे दबा के नहीं बेलना बस हलका हाथों से बेलना है बेलना है अब देखे ये बन के त्यार हो चुक है अब हमने इसे तवे पे फिलाना है तवे पे हमने ये पिला दिया इसे मैंने पेडा ज्यदे बड़ा नहीं लिया था छोटा सा पेडा लिया था इसलिए मेरा प्राठा भी छोटा है पलट लेने स्पैचलर की हल्प से अगर आपने इसमें फिलिंग ज्यादा एड़ करने है तो पिर जो पहले मैंने बनाया है उस तरह से बनाना है अगर कम फिलिंग एड़ करनी है तो फिर इस तरह से आपने बनाना है के यह प्राठा यह मरा त्यार हो चुका है अब इससे नििकाल लेते हैं यह दनु साइच ऐसे देखें है अच्छी तरह से पक चुका है अब इससे निकाल लेते हैं भी शोट करते फिर आपको दिखाते हैं यह हमारी रेसपी हो चुकी अतियार अब इसकी कटिंग करते हैं पिर आपको दिखाते हैं अगर आपको मेरी वीडियो प्संदाती है प्लीज लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें अभी देखें यह फुल तियार हो चुका है इसकी फिलिंग देखें इसके साथ ही मैं अपनी वीडियो को खत्म करती हूं मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में आपने बहुत सरा ख्या रखना अपनी द्वह में हमें भी याद रखना लाफिस कर सकता है यह अफ यहें डintग आपना दुक 1577元 वान बहुत है अपनी मिलती दान का सकती हूं का सकताने है